हेलो डियर, वेल्कम बैक टू राजेस्टर डी और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहा हैं जो आप लोग का बढ़निका हिंदे है ना ये देख लेजिए बढ़निका भाग टू ठीक है क्लास 10 का है तो आप लोग का जो तीन चेप्टर है उसका नाम क्या है मा जिसके लेखा क्या है इस वार पेटली कर क्या नाम है इस वार पेटली कर तो ये जो चेप्टर है उसका हम पर्स उत्तर कराने बाले हैं क्या कराने बाले हैं पर्स उत्तर तो लग लगो जो हो जो है कोस कोस्चन एंसाइट्स में करवाएंगे तो आप लोग वीडियो में बने रहेंगे तो एक नमर कोस्चन यहां पे लिखा होगा आप लोग देख रहे हैं तो पर्सन क्या है देख लेते हैं करा मंगो के परति मां और परिबार के अन्यस अदस्यों के बैभार में जो फर्क है उस अपने सब्दों में लिखे सिधा है तो देख लेते हैं इसका आंसर मंगो जनम से ही पागल और मुक थी मंगो जे हुआ जनम से पागल और मुक यानि की बधीर एक तरसे हम कर सकते हैं बोलती बोलती नहीं है अब पागल भी थी फिर भी मंगो के परति मां का बैभार बहुत बढ़िया था, मां उसे टटी पिसाब कराती, खिलाती और अपने साथ ही सुलाती, ठीक है, मां उसे जो भी उसकी दिन चरिया की चीज़ हुती, सब करवाती थी, अपने साथ सुलाती भी थी, और पूरा खान्या पिना, सोने का, उठने का, सब का धियान जो है, रखती थी मां ठीक है किन्तु भावियां उनसे घिरना करती थी भावी जो है मंगू से घिरना करती थी ठीक है बहन कहती थी कि मा का लार प्यार उसे अधिक पागल बना दिया है जो मंगू की सिस्टर थी वो कर रहे थी कि जो मा का ही लार प्यार के कारण जो है मंगू जो है पागल हो गई है भाईों का बैभार भी मंगू के परती प्यारयुक्त नहीं था वैसे भाई का बैभार जो उतना ज्यादा दिखाया नहीं गया है काने में लेकिन जो भी दिया है उसके हिसाब से हम कह सकते हैं जो भाईों का बैभार भी मंगू के परती प्यारयुक्त नहीं था कमलेट है तो यह था आप लोग का एक नमर का answer एक नमर को आल्सार ले लिजे आगे हम दो मीरे आपको बता रहे हैं तो चले दो मेर हम इधर ले ली है question देखें चुट़र चुट़र आंसार जो हम लिखें हैं आप लोग to video में बने रहे हैं और परिक्षा की तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए अंसर को अपना कोपी में नोट करके याद भी गई है ठीक है परन संग्या दूख क्या करा है तो देख लेते हैं करा मा मंगु को अस्पाताल में क्यों नहीं भरती कराना चाहती थी वह चाहती विचार करें यानि कि यहां में कुछ चुटा है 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 होगा या फिर्थी होगा आप लोग की तामे से भी ला लेजेगा मां जो हम मंगु के अस्पाताल में क्यों नहीं भरती कराना चाहती थी इस पर विचार करना है सिंपल बात है मां समत्ती थी कि मैं मां होकर इसकी सेवा नहीं कर सकती तो अस्पाताल वालों क कि जलो लिए ठीक है उहां उसे कौन प्यार से खिलाएगा उसका गिला बिशह होना कौन बदलेगा और कौन उससे अपने साथ सुलाएगा मां को ये एक बात हमेशा सताते रहता था और इसलिए भी मंगो को अस्पादाल मेने भरती कराती थी जो ओहां पर उसका गिला बिशह होना जो है कौन बदलेगा उसको समय समय पर उसका पेशाव करती है टटी करती है ठीक है तो वो सब जो है ठीक है उसको कौन साफ करेगा बिशहावन उसका कौन साफ करेगा उसको अपना साथ कौन सुलाएगा ठीक है यही सब बातों को सोचकर मां मंगो को अस्पाताल में नहीं बेचती है और यही सब बात के करणज है मां जो मंगो को अस्पाताल में नहीं बेचती है यह था आप लोग का दो नुमर का अंसर इसका वेस्ट के इंसर आप लोग ले लिजे आगे हम तीन नुमर जो है बताएंग देख मंगो के परति मा परिवार और समाज की परतिकिरिया को अपने सब्दों में लिखे यानि कि कुसुम क्या हो जाता है बोगा कुसुम पागल हो गई थी और जब कुसुम जो है एक तरसे ठीक हो जाती है पागल खाना में जाके तो उहां से जो लटती है, तो मा का, परिबार को और समाज के परतिकिरिया क्या रहता है, उसको दिखाना है, चले, देख लेते हैं, कुशुम जब ठीक होकर आई, तब सारा गाउं से देखने उमर बढा, टीक है, कुशुम जब ठीक होकर के अस्पताल से आई, तो उसको देखने के लिए पूरा गाहू जो है उमर बड़ा और सबसे आगे मा जी थी सबसे आगे कुन था मा जी थी कुसुम को ठीक ठाक देख मांजी को हर वैक्ति शला देने लगा मांजी आप एक बार मंगूल को अस्पाताल में बहती कर देखे ठीक है जब कुसुम ठीक ठाक हो गय करने लगा जी मां जी कम से कम आप जो है एक बार जो है मंगूर को अस्पाताल में भरती करा के देखें ठीक है वह जरूर अच्छी हो जाएगी ठीक है सब कर राता है एक बार भरती करवा के देखें जरूर जो है अच्छी हो जाएगे कुशूम से घर पर बात होने के बाद मा का अस्पताल में अस्पताल के परती जो घिरनित गाट पर गई थी वह खुल गई ठीक है कुसुम को जो है मा जो है एक दिन घर पर बोलाती है और अस्पताल के बारे में पूरी बात जो है पुछती है तो जो भी घिरना था जो घिरनित भाव था जो भी दुबधा था मा के मन में सब कुसुम से सुने के बाद जो है खतम हो गया ठीक है और यह भी एक बार सोचकर कि ठीक नहीं होगी तो घर लोटा दिया जाएगा ठीक है और मा जो है अंतता जो है कुसुम के बाद को जो है गोर से सुनती है और निडने करती है जो कुसुम को जो है ओ सरी मंगू को जो ह अस्पताल में भरती करवाया जाएगा ठीक है अगर ठीक नहीं होगी तो गहर लोट जाएंगे उसको ले करके ठीक है तो यह था आप लोग का तीन नमर का आंसर ते इसका वेस्केंसट आप ले सकते हैं हम बहुत छोटा छोटा आंसर जो है लिखिया है ताक आप लोग को जल् ठकता पर विचार करें ठीक है यानि कि कहानी जो मा कहाने है तो मा कहानी की सिर्षक जो है सार्थक है कि उसमें विचार करना है तो देख लेते हैं करें इस कहानी का सिर्षक मा है कहानी का सिर्षक क्या हुआ मा है पूरे कहानी में मा की परधानता है पूरे कहानी में किसकी प प्रकार मा जो है, जो उसका सबसे खराब बच्चा रहता है, ठीक है, उसी को ज़्यादा प्यार करती है मा, ठीक है, या आप लोग अपने जीवन में भी याद रखेगा, जो मा जो है, जो उसका सबसे जो बिकार बट, बेटा है या बेटी है, ठीक है, जो पागल है, जो नास प्यार जो है बहुत ज्यादा मिलता था ठीक है मां जो है उसको खुब सेवा करती थी मांगो के सेवा करती है और हमेशा ही चिंतित रहती है ठीक है मांगो को सेवा तो करती है लेकिन मांगो के परती जो है मां जो है बहुत ज्यादा चिंतित भी रहती है हमेशा चिंतित रहती चुकि सिर्षक का निर्धारन गटित गटना के अधार पर गटना अस्थान के अधार पर और परधान पातर के अधार पर होता है कोई भी कहानी का सिर्षक जो है गटित गटना के अधार पर होता है गटना के अस्थान के अधार पर होता है या उसमें जो पर्धान पातर होता है उसके अधार पर होता है तो यहां का थाकार में मा को ही पर्धान पातर बनाया पर्धान पातर यानिकी मुख्या पातर कोन है कहानी का मा है तो मा को पर्धान पातर बनाया है अतक कहानी का सिर्षक मा क्या है सार्थक है complete है तो यह था आप लोग का चार नमर का answer इसका skin source ले लिजिए आगे हम 5 जो आपको बता रहे हैं तो इधर है 5 ठीक है तिक लेते हैं 5 नमर में का कह रहा है पांच नमर का जो question है आपका उचारा है मंगु जिस अस्पताल में भरती की जाती है मंगु जिस अस्पताल में भरती की जाती है उस अस्पताल के करमचारी बैभार, उसल है या सम्मिदन सिल विचार करें मंगु जो अस्पताल में भरती कराई जाती है उसका विचार जो है उसल है या सम्मिदन सिल है इस पर विजार करना है, चुछे, देखते हैं, मंगुं जिस अस्पताल में भरती की जाती है, उस अस्पताल के क्रमचारी का बैभार, कुसल है, क्या है, कुसल है, रोगी के अभिभाव के साथ, कैसे पेश आना चाहिए, और रोगी के साथ, कैसा बैभार करना चाहिए इसे विए अच्छी तरह समझते हैं यानि कि जो भी करमचारी है अस्पताल में उनको बहुत अच्छी तरह से पता है ये रोगी के साथ कैसे पेशाना है और रोगी के जो अभिभावक है उनके साथ कैसे पेशाना है बहुत बढ़िया उनको पता है और बैभार में लाते हैं पती के सामने परिचारका ने पगली इस तीरी के साथ बढ़ा स्वम्मे बैभार किया यानि कि जब आप कहानी पढ़े होई एगा, तो देखे होई एगा जो किसी का पगली ती पगली, उसका पती जब उससे मिलने आता है, तो बहुत समय बैभार उस समय परिचारका पागल औरत के साथ करती है तो समाने लोग कुरूद हो जाते जैसा बैभार उस समय की परिचारका के साथ जो पागल औरत की तो समाने लोग कुरूद हो जाता आप लोग रहते तो जोटा उटा पोकर के बड़ मारते लेकिन परिचार का क्या करते है मतलब अपना एकदम सम्मेधन सिलता दिखाती है और कुरूध नहीं होती है समाने लोग क्या हो जाते कुरूध हो जाते अस्पताल के करमचारी अपने बैभार से मा को अस्वस्त कर दिये अता हुए बैभार फुशा लेना की समिदन से अस्पताल की जो करमचारी थे वो अपना सौभाव से मा को यह स्वस्त कर दिये जो आपकी पुतरी है हमारे पास ठीक है शुड़क्षित रहेगे और आपके घर से बढ़िया जो हम इसको रखेंगे तो यह था आपका पांच का एंसर ठीक है इसका व्यास की शुट आप लोग ले लिजे और बच जाएगा आपका शौ शौ जो हम इसलिए ने बनाए उसमें सारामस है सारामस का जो है वीडियो जो हम अलग से बना देंगे तो तब तक के लिए बाए मैं आसा करता हूँ कि आपको जो है यह वीडियो जो है बहुत बढ़िया लगा होगा तो अपने दोस्ति के पास शेयर करिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सस्क्राब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए तब तक के लिए बाई जैहन जैवारत